हेलो एवरीवन, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका MLT Education Point पर। तो प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ा था Semen analysis में मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में कि सीमेन का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, स्पर्म का फॉर्मेशन कहाँ से होता है। तो ये सारी चीजें हम प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। अब ये क्लास पढ़ने से पहले वो क्लास देखनी बहुत जरूरी है। Semen analysis part two, आज हम देखेंगे कि सीमेन और स्पर्म का काउंट जो है, हम sparm count कैसे करते हैं, सीमेन का एनालिसिस कैसे करते हैं। तो प्रीवियस क्लास में हमने इतना तो समझ लिया कि सीमेन क्या होता है, स्पर्म क्या होता है, इनका फॉर्मेशन कहाँ कहाँ से होता है। तो ये सारी चीजें जो आज के क्लास में हम पढ़ेंगे, sperm count, semen analysis totally. तो ये समझने से पहले मैंने आपको बताया कि वो क्लास देखना बहुत ज़रूरी है। जब तक आपने वो क्लास नहीं देखी, ये क्लास आपको समझ में नहीं आने वाली है। क्लियर है? तो Semen analysis हम क्यों करते हैं? Semen analysis हम इसलिए करते हैं, semen analysis is the one of the first test due to evaluate men fertility. Mens की फर्टिलिटी चेक करने के लिए हम Semen analysis करते हैं कि sparm count में sparm count लो तो नहीं है, ठीक है, जो सीमेन की क्वालिटी है वो लो तो नहीं है। तो कोई भी एबनॉर्मलिटीज आ रही है sparm count में, उसकी मार्फोलॉजी में आ रही है, उसका जो शेप साइज वगैरह है उसमें डिफेक्ट है, उसकी मोटिलिटी अगर प्रॉपर नहीं है तो मेल फर्टाइल नहीं हो पाता है, बच्चा कंसीव नहीं कर पाता है। तो फिर उस कारण से वो Semen analysis करवाता है, समझेंगे। So the test may also be used for after vasectomy. और Semen analysis एक तो मेंस फर्टिलिटी चेक करने के लिए करते हैं, एक और क्यों करवाते हैं, used for after vasectomy. Vasectomy मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था कि वैसेक्टोमी क्या होता है, यानी कि नसबंदी। नसबंदी करवा लेते हैं, यानी कि जो वास डिफरेंस होती है उसको वैसेक्टोमी में वास डिफरेंस को कट करके बांध दिया जाता है ताकि स्पर्म जो है वो आगे नहीं जा पाए, सेमाइनल वेसाइकल तक नहीं आ पाए, और वहां पे स्पर्म जो है वो टेस्टिस के अंदर फॉर्मेशन होके वहीं रह जाते हैं। तो उस कारण क्या होता है कि जो मतलब आगे फैमिली प्लानिंग नहीं करना चाहता है तो वो फिर नसबंदी करवा लेते हैं कि उनका सीमेन का प्रोडक्शन तो होता है लेकिन उसके अंदर स्पर्म नहीं प्रेजेंट होते हैं। तो जब वैसेक्टोमी करवाते हैं तो वैसेक्टोमी करवाने के बाद वो ये टेस्ट करवाते हैं ये कंफर्म करने के लिए कि उसके अंदर कहीं स्पर्म तो नहीं है, ठीक है, कि वैसेक्टोमी करवाने के बाद भी स्पर्म का जो प्रोडक्शन हो गए वो फिर से सीमेन में तो नहीं आ रहे हैं। लेकिन जब आप शुरुआत में टेस्ट करवाते हो तो क्या होता है, मैंने प्रीवियस क्लास में भी आपको बताया था कि जो एम्प्यूला होता है सेमाइनल वेसाइकल के अंदर, तो उस एम्प्यूला में जो स्टोर स्पर्म रहते हैं, एम्प्यूला के अंदर जो स्टोर स्पर्म रहते हैं वो कुछ समय तक आपको सीमेन में देखने को मिल सकते हैं, कुछ समय तक। फिर जब एम्प्यूला में खत्म हो जाएंगे तो वो फिर देर नहीं दिखेंगे। ओके, तो आफ्टर वैसेक्टोमी के बाद में भी कंफर्मेशन के लिए ये टेस्ट करवाते हैं Semen analysis. अब Semen analysis करवाने से पहले हमें कुछ सावधानियां हैं जो बहुत जरूरी है और ध्यान में रखना चाहिए। पहली सावधानी यह है कि एब्स्टिनेंस पीरियड। एब्स्टिनेंस पीरियड का मतलब होता है परहेज। जब भी Semen analysis करवाते हैं तो पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करते हैं हम कि कम से कम दो से तीन दिन का एब्स्टिनेंस पीरियड जो है वो रखना है, यानी कि दो से तीन दिन तक आपको कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करना है, सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं करनी है। उसके बाद में then फिर ये हम Semen analysis करते हैं। तो पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करना है कि दो से तीन दिन के एब्स्टिनेंस परहेज के बाद में ही दो से तीन दिन तक आपको कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करना है, then फिर आप Semen analysis करवा सकते हो। दूसरा जो आता है वो है production of specimen by masturbation, यानी कि जो Semen analysis के लिए हम स्पेसिमेन कलेक्ट करते हैं तो वो मस्टरबेशन के थ्रू, यानी कि हस्त मैथुन के थ्रू हम कलेक्ट करते हैं। हस्त मैथुन के थ्रू कलेक्ट करते हैं हम, कोई भी सेक्सुअल इंटरप्रिटेस के द्वारा भी करते हैं बहुत सारे, लेकिन वो उसमें क्या है कि एग्जैक्ट जो आती है वैल्यू वो नहीं आ पाती है, इसलिए मास्टरबेशन जो है वो अच्छी प्रोसेस है Semen analysis करवाने के लिए। ठीक है, हमें कॉन्डम का यूज भी नहीं करना चाहिए, कॉन्डम के यूज के द्वारा भी स्पेसिमेन कलेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर स्पर्मिसाइडल पाउडर प्रेजेंट होता है जो कि स्पर्म की मोटिलिटी को इफेक्ट कर सकता है, इसलिए उससे भी हम स्पेसिमेन कलेक्ट नहीं करवा सकते पेशेंट से। मास्टरबेशन से बेस्ट रहेगा। अगला जो है वो आता है at least three sample of specimen collected. हमें कम से कम तीन स्पेसिमेन कलेक्ट करना चाहिए, लगभग कम से कम वन टू टू वीक, ठीक है, एक से दो वीक के अंतराल में हमें कम से कम तीन सैंपल कलेक्ट करने हैं और उन तीनों सैंपल का हमें ऑब्जर्वेशन करना है। क्लियर है? और भी ऐसे कई हैं, जैसे हमें एक अच्छा क्लीन कंटेनर लेना चाहिए, जो सावधानियां मैं आपको बता रही हूँ। इसके अलावा कि जो भी कंटेनर हम पेशेंट को दे रहे हैं वो वाइड माउथ का होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए, उसके अंदर कोई वाटर वगैरह ऐसा नहीं प्रेजेंट होना चाहिए ताकि कंटामिनेशन नहीं हो। क्लियर है? स्पेसिमेन कलेक्शन का जो एरिया है, साइट ऑफ कलेक्शन, तो साइट ऑफ कलेक्शन में पेशेंट जो है वो होम से भी कलेक्ट करके ला सकता है, लेकिन अगर घर बहुत ज़्यादा दूर होता है तो फिर उस कंडीशन में हॉस्पिटल में ही एक अच्छी सेफ जगह हो जहां पर पेशेंट को प्राइवेसी भी मिल जाए, ऐसी जगह स्पेसिमेन कलेक्ट करवा सकते हैं पेशेंट से। होम से लाने में अगर डिस्टेंस ज़्यादा होता है तो उसमें क्या है कि मोर्टेलिटी में कोई डिफेक्ट आ सकता है या फिर काउंट जो है वो एग्जैक्ट नहीं आता है, उसमें भी थोड़ा मतलब प्रॉब्लम क्रिएट होती है।
और इसके अलावा है, हाँ, एक और मेन इंपॉर्टेंट बात कि हमें जो स्पेसिमेन कलेक्शन स्पेसिमेन कलेक्शन करने के बाद नहीं उसका टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें पता है कि स्पर्म जो है वो ना तो ज़्यादा जो गर्म टेम्परेचर है, ठीक है, वहाँ पे भी वो मोटाइल नहीं रह पाते हैं और बहुत ज़्यादा कोल्ड टेम्परेचर पे भी नहीं रह पाते हैं। तो हमारे बॉडी टेम्परेचर का जो आसपास का टेम्परेचर हो उस कंडीशन में आप उसको रखें और फिर then आप एनालिसिस कर सकते हो। एक और क्वेश्चन ये आता है कि Semen analysis जो है स्पेसिमेन कलेक्शन के कितनी देर बाद स्टार्ट कर देना चाहिए एग्जामिनेशन। तो स्पेसिमेन कलेक्शन के लगभग वन आवर के बाद में हमें एग्जामिनेशन जो है वो कर लेना चाहिए, ठीक है, एग्जामिनेशन कर लेना चाहिए। वन आवर क्यों? क्योंकि इसके बाद में अगर हम करेंगे वन आवर के बाद में तो हमें काउंट जो है वो एग्जैक्ट नहीं मिलेगा। Then उससे पहले क्यों नहीं? तो क्योंकि जो लिक्विफैक्शन टाइम है तो आधा घंटा पंद्रह से तीस मिनट तो लिक्विफैक्शन में ही लगता है उसमें, तो उसके आधे घंटे तक आप रख सकते हो उसको, उससे ज़्यादा नहीं। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब आता है examination of semen. Semen examination हम कौन कौन से प्रोसेस से करते हैं? तो जैसे हम यूरिन एग्जामिनेशन के लिए, सी एस एफ एग्जामिनेशन के लिए करते हैं, वैसे ही इसमें भी है, जिसमें फिजिकल एग्जामिनेशन, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन और केमिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में हमें क्या करना है, कुछ नहीं, ऑब्जर्व करना है, उसको देखना है, उससे हम जैसे उसमें पी एच हम उसमें देखेंगे, उसकी वॉल्यूम कितनी है, उसका कलर कैसा है, उसका लिक्विफैक्शन टाइम कितना है, स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी है, विस्कोसिटी कैसी है, ये सारी चीजें आती हैं फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के अंदर हम क्या क्या देखेंगे, स्पर्म का काउंट हम चेक करेंगे, स्पर्म की मोटिलिटी हम देखेंगे। स्पर्म की मोटिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काउंट भी इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, बट बता रही हूँ कि स्पर्म की मोटिलिटी नहीं होगी तो वो मूव करके भी नहीं जा पाएगा, ठीक है, उसको जाना है, एक तक पहुंचना है, फिर तभी तो फर्टिलाइजेशन होगा। स्पर्म मॉर्फोलॉजी, स्पर्म की मॉर्फोलॉजी हम देखेंगे इसमें कि हेड में कोई डिफेक्ट नहीं है, उसकी पूंछ में कोई डिफेक्ट तो नहीं है, तो ये सारी चीजें स्पर्म की मॉर्फोलॉजी के अंदर आती है। केमिकल एग्जामिनेशन, केमिकल एग्जामिनेशन में हम देखते हैं फ्रक्टोज का लेवल, ठीक है, फ्रक्टोज प्रेजेंट है या नहीं है। फ्रक्टोज जो है वो मेन सोर्स है एनर्जी का स्पर्म के लिए। फ्रक्टोज अगर नहीं प्रेजेंट है तो वो मोटाइल हो ही नहीं सकता, वो लाइफ जिंदा रह ही नहीं सकता, क्योंकि ये मेन सोर्स है एनर्जी का। ओके, तो ये सारी चीजें हम सीमेन एग्जामिनेशन के अंदर पढ़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले फिजिकल एग्जामिनेशन से। सॉरी, यहाँ पर केमिकल एग्जामिनेशन लिखा हो गया, तो यहाँ पहले हम क्या पढ़ रहे हैं, physical examination. Physical examination, okay. Physical examination में हम सबसे पहले देखते हैं उसकी वॉल्यूम। वॉल्यूम कितनी होनी चाहिए, तो अप्रोक्स वॉल्यूम जो है पर इजेकुलेशन कितनी होनी चाहिए, two to three M L per ejaculation, two to three two to three abstinence period के बाद, एब्स्टिनेंस एब्स्टिनेंस पीरियड के बाद टू टू थ्री डेज, ठीक है, टू टू थ्री डेज, दो से तीन दिन के एब्स्टिनेंस पीरियड के बाद में जो वॉल्यूम होती है पर इजेकुलेशन वो two to three M L होती है, ठीक है। अगर बार बार आप यही प्रोसेस कर रहे हो तो वॉल्यूम इसमें कम हो सकती है। या फिर सेमाइनल वेसाइकल, हमने देखा था कि सीमेन का फॉर्मेशन जो है वो सेमाइनल वेसाइकल के अंदर होता है, यानी कि सेमाइनल वेसाइकल के अंदर जो फ्लूइड भरा होता है और प्रोस्टेटिक ग्लैंड के अंदर जो फ्लूइड भरा होता है उन दोनों को कहते हैं हम सीमेन, ठीक है। उसी के अंदर स्पर्म भी प्रेजेंट होते हैं। तो सेमाइनल वेसाइकल में कोई एबनॉर्मलिटीज हो गई है, प्रोस्टेट ग्लैंड में कोई एबनॉर्मलिटीज हो गई है, तो उस कारण से वॉल्यूम जो है उसकी कम हो सकती है। और अगर सेमाइनल वेसाइकल में कोई दिक्कत हो गई है, उसमें अगर वो जो फ्लूइड है वो कम बन रहा है तो क्या होगा, उसके अंदर जो बायोकेमिकल सब्सटेंस प्रेजेंट है जैसे फ्रक्टोज हो गया, तो वो सब अगर वो उनका लेवल भी कम हो जाएगा, और अगर उनका लेवल कम हो जाएगा तो स्पर्म को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा, न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा, एनर्जी नहीं मिल पाएगी, तो उस कारण में स्पर्म जो है वो जिंदा रह ही नहीं सकता, वो डाई हो जाएगा। तो वॉल्यूम जो है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है, कितनी है। अगला आता है अपीयरेंस। अपीयरेंस जो है, हाँ सॉरी एक चीज और कि वॉल्यूम को हम कैसे मेजर करेंगे, तो हम जो टेन एम एल का जो भी ग्रेजुएटेड पिपेट होता है या फिर टेन एम एल का जो भी पिपेट है उससे हम इसको मेजर कर सकते हैं वॉल्यूम को, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। अपीयरेंस अपीयरेंस में हम देखते हैं कि कैसा दिखता है, मिल्की वाइट या फिर ग्रे फ्लूइड हमें दिखता है, वो ओपेक होता है, थोड़ा सा धुंधला होता है, टर्बिड हमें दिखाई देता है, ऐसी अपीयरेंस उसकी होती है। उसके अंदर अगर यूरिन प्रेजेंट है, if presence urine, urine contaminated semen and disturbance of bladder neck function. देखो हमने देखा था कि ये क्या है, हमारा ब्लैडर है, ठीक है, ब्लैडर है, और इसी ब्लैडर से जो है वो सेमाइनल वेसाइकल जुड़ी हुई है, ठीक है, सेमाइनल वेसाइकल यहाँ से जुड़ी हुई है इस ब्लैडर से। फिर यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड आ जाती है और यहाँ से जो है वो हमारी स्पर्म डक्ट आती है, स्पर्म डक्ट आके यहाँ पे जुड़ जाती है। वो थोड़ा सही नहीं बना, आपके समझाने के लिए है, समझ जाना। तो अगर यहाँ पे इसकी नेक में कोई डिफेक्ट हो गया है ब्लैडर के, तो यहाँ से आ रहा है क्या, स्पर्म, सॉरी सीमेन, यहाँ से आ रहा है सीमेन और यहाँ से आ रहा है यूरिन, दोनों का रास्ता एक ही है। तो क्या होता है कि अगर यहाँ पे नेक में कोई डिफेक्ट हो गया तो है इसी से यहाँ से भी यूरिन भी आ सकता है इसके साथ में, और अगर यूरिन आ रहा है मतलब कि वो बहुत ज्यादा एसिडिक है, और एसिडिक इन्वायरमेंट में तो जो स्पर्म है वो लाइव रह ही नहीं सकते, ठीक है, तो स्पर्म क्या हो जाएंगे, इमोटाइल हो जाएंगे यहाँ पर, इसलिए इनको एल्कलाइन मीडियम जो है स्पर्म को दिया जाता है ताकि वो एल्कलाइन मीडियम में क्या रह सके, लाइव रह सके, मोटाइल रह सके, उनको पूरा न्यूट्रिशन जो है वो प्रॉपर उनका एनवायरनमेंट उनको मिल सके। तो यूरिन प्रेजेंट होगा मतलब कि वो कंटामिनेटेड हो जाएगा ना, Presence of blood in semen colour pink called haematospermia. एक टर्म आ रही है यहाँ पे haematospermia. Haematospermia means presence of blood in sperm. Sperm के अंदर अगर, सीमेन के अंदर अगर ब्लड प्रेजेंट है तो उस कंडीशन को हम कहते हैं हीमेटोस्पर्मिया। और उस कंडीशन में हमें कैसा देखने को मिलता है, सीमेन जो है वो उसका कलर हल्का हल्का सा पिंक देखने को मिलता है अगर फ्रेश ब्लड होता है तो। ठीक है, तो ये हमें क्यों देखना मिलता है, जब कोई मैलिग्नेंसी हो गई है, कोई ट्यूमर हो गया है इस, इसमें सेमाइनल वेसाइकल में या फिर प्रोस्टेट ग्लैंड में, तो उस कंडीशन में हमें देखने को मिल सकता है। कभी कभी टी बी की कंडीशन में भी हमें ये देखने को मिलता है। पी एच, पी एच जो है वो कितना होना चाहिए? नॉर्मली पी एच जो है सीमेन का होता है seven point five to eight point zero. कितना होता है? Seven point five to eight point zero. अब पी एच तो कितना जरूरी है मैंने आपको बता ही दिया है। इस पी एच को कौन मेंटेन करके रखता है? Prostate gland. Prostate gland जो है वो यहाँ के इन्वायरमेंट को, कौन के कहाँ के इन्वायरमेंट को, यूरेथ्रा के इन्वायरमेंट को पूरा एल्केलाइन बना देती है ताकि जो स्पर्म को कोई इफेक्ट नहीं हो। ठीक है, स्पर्म जो है वो जिंदा रह सके और जो वेजाइना है, वेजाइना के अंदर के पी एच को भी मेंटेन करके रखती है, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड भी मेंटेन करके रखती है और प्रोस्टेट ग्लैंड भी, ताकि जब नई जगह जाएंगे स्पर्म तो वो उसके इन्वायरमेंट में ढल सके। इस वजह से वहां पर पी एच का मेंटेन होना बहुत जरूरी है। तो पी एच इतना होना चाहिए नॉर्मली। ये अगर प्रोस्टेट ग्लैंड में कोई डिफेक्ट हो गया है तो वो पी एच पी एच को मेंटेन नहीं कर पाती है। लिक्विफैक्शन ऑफ सीमेन, ये सारा हम क्या पढ़ रहे हैं? Physical examination. इनको आप देख के बता सकते हो, कलर है तो आप सीमेन को देख के बता सकते हो कि कितना है। ठीक है, पी एच तो पी एच जो है हम नॉर्मली जो पी एच पेपर होता है उससे हम देख सकते हैं। लिक्विफैक्शन, लिक्विफैक्शन मतलब होता है, हमने प्रीवियस क्लास में भी देखा था कि liquefaction means in human semen is ejaculate in liquid form. जब इजेकुलेशन होता है तो सीमेन कौन से फॉर्म में होता है? लिक्विड फॉर्म में होता है। कौन से फॉर्म में होता है? लिक्विड फॉर्म में। आफ्टर सम टाइम, थोड़ी सी देर बाद वो फिर क्या बन जाता है? एक जेल लाइक क्लोट बन जाता है। उसका क्या बन जाता है? एक जेल लाइक क्लोट बन जाता है। क्यों बनता है? फिब्रिनोजन के कारण। फिब्रिनोजन कहाँ से मिलता है? सेमाइनल वेसाइकल के अंदर फ्लूइड प्रेजेंट होता है, उसमें फिब्रिनोजन प्रेजेंट होता है जो कि इसको क्लोट बना देता है। क्लोट क्यों बनाता है ये मैं पहले डिस्कस कर चुकी हूँ प्रीवियस क्लास में। बार बार टाइम वेस्ट नहीं करना है, टाइम बहुत, समय जो है वो बहुत ज्यादा कीमती है हमारे लिए, तो जो पढ़ लिए हैं हम बार बार उसका पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। तो by fibrinogen presence in seminal vesicle, clot क्यों बनता है? सेमाइनल वेसाइकल्स में प्रेजेंट फिब्रिनोजन के कारण। अब देखो, सेमाइनल वेसाइकल में कोई डिफेक्ट हुआ तो फिब्रिनोजन बनेगा? नहीं बनेगा। फिब्रिनोजन नहीं बनेगा तो क्या क्लोट बनेगा? नहीं बनेगा। और अगर क्लोट नहीं बनेगा तो क्या होगा? मैंने आपको बताया था कि हम किसी भी नए घर में या कहीं पे भी नई जगह जाते हैं तो हम वहां को हम वहां पर हमें सेट होने में थोड़ा टाइम लगता है।
हमें तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, हालांकि इसको इतना टाइम नहीं लगता है। अब सीमेंट जो है वो भी नई जगह जाएगा वेजाइना में, तो वहां पे भी उसको मतलब सेटअप होने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ना। तो वहां पे ये क्या कर देता है कि उस फिब्रिनोजन उसका क्लोट बना देता है ताकि वहां का इन्वायरमेंट जो है इसके हिसाब से सेट हो सके। तो वो जो है टाइम जो है मैं आपको बताऊंगी अभी, ये fifty to fifteen to thirty minute जो है मैंने यहाँ पर क्यों लिखा है कि वो क्लोट बना देता है ताकि वहां के इन्वायरमेंट में वो ढल सके। फिर क्या होता है, थोड़ी ही देर बाद फिर से आफ्टर सम टाइम्स, कितने दिन बाद, कितनी देर बाद, सॉरी दिन बाद नहीं, कितनी देर बाद, फिफ्टीन टू थर्टी मिनट के बाद नहीं, वो क्लोट फिर से क्या हो जाता है, लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। जैसा उसका नेचर होता है सीमेन का, सेम वैसे ही हो जाता है, वैसे ही अपीयरेंस उसकी हो जाती है, वैसा ही नेचर उसका एल्कलाइन मीडियम में जो है उसका नेचर होता है वो हो जाता है। After fifteen to thirty minute it become liquid by action of proteatic prostatic enzyme. अब देखो सेमाइनल वेसाइकल में प्रेजेंट फिब्रिनोजन के कारण वो क्लोट बन रहा था, प्रोस्टेटिक ग्लैंड में प्रेजेंट प्रोस्टेटिक एंजाइम के कारण ये क्या हो रहा है, टूट जाता है। जो प्रोटीन बना है, प्रोटीन का फ्रेगमेंट बना है, उसको वो डिग्रेडेट कर देता है, यानी कि प्रोटियास के कारण, पेप्सिनोजन के कारण, एमाइलेज के कारण, ट्रांसएमिनेज के कारण, फिब्रिनोलाइसिन के कारण, ये सारे उसको तोड़ने का काम करता है जो क्लोट बना है उसको। तो अगर प्रोस्टेटिक ग्लैंड में कोई दिक्कत हो गई है तो क्या होगा कि जो क्लोट बना है वो लिक्विड ही नहीं हो पाएगा, और अगर लिक्विड नहीं हो पाएगा तो क्या होगा, वो क्लोट बना रह जाएगा, और जब तक वो क्लोट रहता है तब तक स्पर्म जो है वो इनमोटाइल रहते हैं, ठीक है। तो वो स्पर्म क्या रहेंगे, इनमोटाइल ही रह जाएंगे, वो मोटाइल फॉर्म में आएंगे ही नहीं। तो मोटाइल नहीं होंगे तो क्या होगा, फर्टिलिटी नहीं होगी ना। तो ये होता है हमारा लिक्विफैक्शन टाइम, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको समझ में आ गया क्लोट क्यों बनता है, लिक्विड क्यों होता है, उसके लिए कौन सी जो ग्लैंड है वो रिस्पॉन्सिबल होती है। Then आता है विस्कोसिटी ऑफ सीमेन। विस्कोसिटी, अच्छा हाँ, लिक्विफैक्शन को हम कैसे देखेंगे, कुछ नहीं, हम पिपेट उठाएंगे, पिपेट से जो जब वो क्लोट बनने के बाद में हम देखेंगे लिक्विफैक्शन, तो वो एक जो लाइन है उसकी बन जाएगी, वो drop by drop drop by drop full हो चला जाएगा। इसमें भी ऐसा ही है विस्कोसिटी ऑफ सीमेन में कि इसकी विस्कोसिटी जो होती है स्मूथ होती है, चिपचिपी सी होती है एंड वेटरी होती है। Observe by taking the specimen in Pasteur pipette by drop by drop. मैंने आपको ये बताया कि पास्चर पिपेट लेंगे हम, उसको ड्रॉप बाय ड्रॉप जो है वो सीमेन अगर फॉल हो रहा है मतलब कि विस्कोसिटी जो है उसकी ठीक है। तो ये हो गई हमारे फिजिकल एग्जामिनेशन की बात। हमने सब देख लिया कि पी एच कितना होना चाहिए, वॉल्यूम कितनी होनी चाहिए, लिक्विफिकेशन कितना होना चाहिए और विस्कोसिटी कितनी होनी चाहिए। अब चलते हैं हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के ऊपर, जिसमें हम देखेंगे मार्फोलॉजी ऑफ स्पर्म। स्पर्म की मार्फोलॉजी हम देखेंगे कि स्पर्म की जो हेड है, स्पर्म का जो टेल है, स्पर्म की जो साइज है वो नॉर्मल है या नहीं। अगर उसके मार्फोलॉजी में कोई डिफेक्ट होती है तो उस कंडीशन में भी पर्सन जो है वो फर्टाइल नहीं हो पाता है।
तो collect a fresh sample of specimen and wait for fifteen to thirty minute for liquefaction and examine as soon as possible. मतलब कि हमें स्पेसिमेन कलेक्ट करना है, पंद्रह से तीस मिनट हमें रुकना है लिक्विफैक्शन के लिए, then हम उसको एग्जामिन कर सकते हैं। अब हम देखते हैं determination of of morphology of sperm. Morphology हम देखेंगे सबसे पहले, then फिर हम उसकी मोटिलिटी, फिर हम स्पर्म का काउंट देखेंगे। तो मॉर्फोलॉजी मॉर्फोलॉजी जो होती है स्पर्म की, उसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले हमें क्या करना है, उसकी प्रोसीजर क्या होती है। प्रोसीजर बहुत ज़्यादा मतलब इजी है इसकी, कि मॉर्फोलॉजी में हमें क्या करना है, एक स्मीयर, जैसे हम ब्लड स्मीयर बनाते हैं सेम वैसे ही इसमें हमें एक थीन ब्लड स्मीयर बनाना है। ब्लड स्मीयर बनाने के बाद हम उसको क्या कर देंगे, एयर ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। Then उसको हम क्या करेंगे, फिक्स्ड करेंगे। फिक्स्ड करने के बाद में फिर हम उसको लीशमान स्टेन से स्टेन कर लेंगे, लीशमान स्टेन से स्टेन कर लेंगे, then हम उसको हाई पावर पे ऑब्जर्व कर लेंगे। तो ये बहुत इजी प्रोसीजर है, सेम एज ब्लड स्मीयर, कुछ भी नहीं करना, जैसे ब्लड स्मीयर के हम ऑब्जर्व करते हैं सेम इसमें ही स्मीयर बनाना है, एयर ड्राई होने देना, फिक्स्ड होने देना है, लीशमान स्टेन से स्टेन करके हम उसको ऑब्जर्व कर लेंगे। अब ऑब्जर्व क्या करेंगे ये मेन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्लाइड बनाना ये तो सब चीजें आपको आती है, वो छोटी बात है ये तो। नॉर्मल ऑब्जर्वेशन हम देखते हैं सबसे पहले, हमें नॉर्मल ऑब्जर्वेशन पता होगी तभी तो हम एबनॉर्मलिटीज को देख पाएंगे। जब हमें नॉर्मल नहीं पता है तो हम एबनॉर्मलिटीज को क्या देखेंगे। तो नॉर्मली स्पर्म की साइज कितनी होती है, fifty to seventy micrometer, fifty to seventy micrometer होती है। हेड की साइज होती है इसकी three to six micrometer length होती है इसकी। हेड का जो कप है, हमने देखा था कि कप जो होता है, यानी कि ये हमारा क्या है, स्पर्म है, ये है हमारा स्पर्म और ये उसकी हमने पूंछ बना ली है, ठीक है। तो स्पर्म का जो हेड का ये कप है, ठीक है, ये कप है, यहाँ पर प्रेजेंट होता है एक्रोसोम। अगर एक्रोसोम में अगर कोई डिफेक्ट हो गया है जो कि लाइट ब्लू कलर का होता है, एक्रोसोम जो है वो नहीं प्रेजेंट, तो क्या होगा, जब मैंने आपको ड्रिल का जो एग्जांपल बताया था कि जब वो एग से जाकर मिलता है तो वो अपने एंजाइम जो है वो उसमें रिलीज कर देता है। तो एक्रोसोम में अगर कोई डिफेक्ट है तो वो एंजाइम रिलीज हो ही नहीं पाएंगे उसमें। तो एक्रोसोम का होना भी बहुत ज़रूरी है, हेड का होना भी बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर डार्क ब्लू कलर का क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पर यहाँ पर डार्क ब्लू प्रेजेंट का न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। टेल प्रेजेंट होती है, यहाँ पर ये टेल प्रेजेंट होती है। तो टेल जो होती है about ninety percent of the total length, जो टोटल लेंथ है उसकी नाइन्टी परसेंट तो क्या होती है, टेल ही होती है उसकी। तो इसलिए टेल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टेल नहीं होगा तो वो मूव नहीं कर पाएगा, मूव नहीं कर पाएगा तो वो पहुंच ही नहीं पाएगा जहां पर उसको जाना है। तो ये हो गई नॉर्मल ऑब्जर्वेशन। अब हम उसमें एबनॉर्मलिटीज देखते हैं कि एबनॉर्मलिटीज क्या क्या हो सकती है। एक तो हो सकता है एबनॉर्मल हेड शेप, जो शेप हेड का जो शेप है उसका वो एबनॉर्मल हो सकता है, या तो डबल हेड हो सकता है, या फिर हेड छोटा हो गया, या फिर हेड बहुत ही ज्यादा बड़ा हो गया, तो उस कंडीशन में भी फर्टाइल नहीं हो सकता।
साइज हेड, हेड की हम साइज देखेंगे कि हेड की साइज कैसी है, ठीक है। हम यहाँ एग्जांपल भी मैंने सभी बताए हैं आपको कि हेड की साइज जो है वो कितनी होनी चाहिए, ज़्यादा बड़ा भी होना चाहिए, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए। डबल हेड हो गया तो भी एबनॉर्मलिटीज ही है। मिडिल सेक्शन, उसका जो मिडिल पार्ट है जहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, नेक के बाद वाला पोर्शन, ठीक है, तो अगर वो एब्सेंट है या फिर स्वेलोन हो गया है तो उस कंडीशन में भी एबनॉर्मलिटीज उसमें आज हो सकती है। टेल, टेल को हम कहेंगे या तो टेल जो है वो डबल हो गई है या फिर एब्सेंट है या फिर शॉर्ट है, कोइल्ड है, तो उस कंडीशन में भी वो मूव नहीं कर पाता है, आगे नहीं जा पाता है, एग तक नहीं पहुंच पाता है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये हेड डिफेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर आपको डबल हेड दिख रहा है, हेड यहाँ पर बहुत ज्यादा बड़ा है, ये थोड़ा ज्यादा ही छोटा हो गया है। मिड पीस में डिफेक्ट है, देखो इसका हेड तो इधर रह गया है और यहाँ पर जो है वो मिड पीस जो है वो इस तरीके से रह गया है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर मिड पीस जो है वो स्वेलोन हो गया है, यहाँ पर भी दिख रहा है आपको, तो ये मिड पीस डिफेक्ट है। टेल डिफेक्ट है तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि इसकी टेल या तो बहुत ज्यादा ही छोटी होगी, यहाँ पर बहुत ज्यादा ही मोटी हो गई, फिर ये डबल टेल हो गई, तो ये सारी एबनॉर्मलिटीज जो है वो हमें देखने को मिल सकती है। तो in case of normal fertile कम से कम कितने सेवेंटी परसेंट सेवेंटी परसेंट जो है वो नॉर्मल स्पर्म होने चाहिए, उसकी साइज, हेड, टेल वगैरह सब नॉर्मल होना चाहिए। तो ये हो गया हमारा मॉर्फोलॉजी के बारे में कि मॉर्फोलॉजी हम कैसे देखते हैं। अब आती है हमारी स्पर्म की मोटिलिटी। मोटिलिटी की प्रोसीजर क्या होती है? मोटिलिटी की प्रोसीजर में यहाँ पर कुछ नहीं है, आपको एक जो क्लीन ग्लास स्लाइड लेनी है। क्लीन ग्लास स्लाइड लेने के बाद में हम इसमें ऐड करेंगे one drop semen. One drop क्या डालेंगे हम इसमें, सीमेन ऐड करेंगे। वन ड्रॉप सीमेन ऐड करने के बाद हम इस पर अप्लाई कर देंगे क्या, कवर स्लिप। ये हमने यहाँ पर कवर स्लिप रख दी है। कवर स्लिप रखने के बाद में हम इसको हाई पावर ऑब्जेक्टिव पर ऑब्जर्व कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम इसको हाई पावर पर देख लेंगे। अब हमें देखनी क्या से है, क्या क्या चीजें हमें देखनी है, कितनी मोटिलिटी होनी चाहिए। Count the number of actively motile sperm out of the total count of two hundred, यानी कि हमें कम से कम पांच से दस फील्ड देखनी है और एटलीस्ट एक फील्ड में हमें टू हंड्रेड तो काउंट करने ही। बहुत सारे स्पर्म होते हैं तो हमें काउंट करना है, काउंट करने के बाद में फिर then हम उसका परसेंटेज निकाल लेते हैं। तो calculate the percentage of sperm showing actual progress progressive motion. मतलब देखो हमने क्या किया, स्लाइड ले ली, उस पर कवर स्लिप रख दिया, सॉरी सीमेन रखा, कवर स्लिप रखी, उसको हमने ऑब्जर्व किया। तो कम से कम हम पाँच से दस फील्ड देखते हैं, उसमें से हमें कम से कम दो सौ तो एक फील्ड में काउंट करने ही है। उसके बाद हम उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। लेकिन इस seventy to eighty percent are motile normal fertile, अगर सेवेंटी टू एटी परसेंट जो परसेंट जो है वो मोटाइल स्पर्म है तभी पेशेंट जो है वो नॉर्मल पर्सन जो है नॉर्मल फर्टाइल है।
मैंने यहाँ पर कुछ ग्रेडेड फॉर्म में लिखे हैं कि इस तरीके से ग्रेडेड फॉर्म में होता है। मैं सभी एक साथ लेके आ जाती हूँ पहले कि हमने देखा, ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्व करने के बाद में हमें कम से कम कितने seventy to eighty percent, seventy to eighty percent जो हम देख रहे हैं वो क्या होना चाहिए, मोटाइल होना चाहिए। सेवेंटी टू एटी परसेंट हमें मोटाइल जो है वो ऑब्जर्व होना चाहिए। अब उसमें से भी सबसे पहला ग्रेड जो होता है उसको हम देते हैं फास्ट प्रोग्रेसिव, यानी कि एक्सीलेंट प्रोग्रेसिव, ठीक है। तो these are strongest and rapid progression, यानी कि कम से कम हम जो ऑब्जर्व कर रहे हैं उसमें से हमें फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, कितने फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट तो ऐसे दिखने चाहिए जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से चलते हो, ठीक है, जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से चल रहे हो, ये इस तरीके से, ये यहाँ पर बन गई है, यहाँ स्ट्रेट लाइन से चल रहे हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट है एंड उनकी प्रोग्रेशन जो है वो क्या है, रैपिड है, बहुत फास्ट है। ऐसे कितने होने चाहिए, फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट। अब सेकेंड जो आता है वो है non linear motility. Non linear मतलब कि स्लो प्रोग्रेसिव या फिर स्लगिश मोटिलिटी कहते हैं हम इसको, इसको हम कहते हैं एक्टिव, ठीक है, एक्टिव मोटाइल। और ये क्या है, स्लगिश, स्लगिश मोटाइल। तो एक्टिव मोटाइल कितने होने चाहिए, फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट। और जो नॉन लीनियर मोटिलिटी है, जो स्लो प्रोग्रेसिव है, जो स्लगिश प्रोग्रेसिव जिनकी है, वो होनी चाहिए एटलीस्ट थर्टी परसेंट, ठीक है। तो नॉन लीनियर मतलब कि यहाँ पर आपको देख रहे हैं ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से चल रहे हैं। अब इस कंडीशन में क्या होता है कि कुछ स्पर्म जो होते हैं वो इधर मूव करने लग जाते हैं, कुछ जो है वो इधर चले जाते हैं, कुछ इधर चले जाते हैं, तो एक स्ट्रेट लाइन इनकी नहीं बन पाती है। तो ये क्या होते हैं, स्लो प्रोग्रेसिव होते हैं, स्लगिश प्रोग्रेसिव होते हैं। तो वो कितने होने चाहिए, थर्टी परसेंट। ये आता है बी ग्रेड पे, यानी कि ये है एक्सीलेंट और ये है गुड, ये हो गया एक्सीलेंट, ये है गुड और ये हो जाएगा पुअर। तो नॉन प्रोग्रेसिव मतलब कि वो मूव तो कर रहे हैं लेकिन वो लोकल मोटिलिटी शो कर रहे हैं, यानी कि एक स्पेसिफिक एरिया है बस वो वहीं पे मूव कर पा रहे हैं, वो आगे नहीं जा पा रहे हैं। अब मूविंग मोटिलिटी है मतलब कि वो आगे जाना चाहिए ना, तभी तक तो वो एक तक पहुंच पाएंगे, तो वो क्या है कि मूव ही नहीं कर पा रहे हैं, बस local locality local motility show कर रहे हैं, तो उसे हम कहेंगे नॉन प्रोग्रेसिव, यानी कि पुअर मोटिलिटी है। तो स्पर्म मूव their tell, यानी कि टेल से मूव कर रहे हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। उसके बाद आता है इमोटाइल। इमोटाइल जो है वो absence of forward progression, absence of forward progression, absence मतलब कि उनकी मोटिलिटी है ही नहीं, ठीक है, मोटी मतलब वो मोटाइल नहीं है, वो मूव ही नहीं कर पा रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे इमोटाइल, जो कि डी ग्रेड में आते हैं। और इस कंडीशन को कह, कहते हैं हम जहां पे स्पर्म जो है वो मूव नहीं कर पाते हैं, उसको हम कहते हैं एस दी दी एस्दिनो जूस्पर्मिया। जहां पर स्पर्म मूव नहीं कर पा रहे हैं उस कंडीशन को हम कहते हैं एस्दिनोजूस्पर्मिया। एक और जो मैंने अभी बताया पहले, चलो यहीं पे बता देती हूँ कि हमने देखा था कि मोटी उसकी मार्फोलॉजी में कोई डिफेक्ट होता है। मार्फोलॉजी में अगर कोई डिफेक्ट हो, मॉर्फोलॉजी में अगर कोई डिफेक्ट हो तो उस कंडीशन को हम कहते हैं टेरेटोजूस्पर्मिया, टेरेटोजूस्पर्मिया, टेरेटोस्पर्मिया, टेरेटोजूस्पर्मिया। और अगर मोटाइल नहीं है तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, मोटाइल अगर नहीं है, वो मोटाइल नहीं है तो उस कंडीशन को हम क्या कहेंगे, एस्थिनोजोस्पर्मिया। ये टर्म्स आपको याद में रखनी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आगे मैं और बताऊंगी, और ऐसी टर्म्स है जो कि एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप शांति बनाए रखें, बिल्कुल भी जो है वो इधर उधर ध्यान ना जाए आपका, तो बिल्कुल फोकस के साथ आप पढ़ें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अभी हम देख रहे थे कहाँ पर, हाँ, कि टोटल मोटिलिटी जो है वो कितनी है यहाँ पर, seventy to eighty percent, seventy to eighty percent है, जिसमें फास्ट प्रोग्रेसिव जो है, जो एक्टिव मोटाइल है वो कितनी होनी चाहिए, फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट। और जो नॉन लीनियर मोटिलिटी है, जो स्लो स्लगिश मोटाइल है वो कितनी होनी चाहिए, थर्टी परसेंट। यानी कि आपने एक फील्ड देखी, एक फील्ड में देखने के बाद में हम उस पर परसेंटेज निकालते हैं कि हमें कितने मोटाइल दिखे हैं, कितने नॉन मोटाइल दिखे हैं, कितने स्लगिश मोटाइल दिखे हैं। तो वो परसेंटेज आप निकाल लीजिए। परसेंटेज निकालने के बाद में जो एग्जैक्ट वैल्यू जितनी आ रही है उसको आप देखिए कि कितने जो स्पर्म है, जो कि टोटली कितने स्पर्म है जो कि मोटाइल है और कितने नॉन मोटाइल है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जो है वो एक्टिवली मोटाइल है। अब देखो कि मैं यहाँ पर एक चार्ट बताती हूँ आपको, चलो वो चार्ट लास्ट में बता दूंगी कि फर्टाइल के लिए कितने जो स्पर्म है वो मोटाइल होने चाहिए। एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो है फोर्टी परसेंट। टोटल मोटिलिटी कितनी होनी चाहिए, फोर्टी परसेंट। और जो एक्टिव मोटाइल है टोटल हो गई फोर्टी परसेंट, और एक्टिव मोटाइल जो है वो थर्टी टू परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए, थर्टी टू परसेंट से ज्यादा, थर्टी टू परसेंट से अगर कम है मतलब कि वो नॉन फर्टाइल है। लेकिन जो वैल्यू है वो एग्जैक्ट वैल्यू ये मैंने आपको बताई है, लेकिन वैल्यू जो है वो इतनी तो होनी चाहिए, सेवेंटी टू एटी परसेंट तो मोटाइल होनी चाहिए। लेकिन फोर्टी परसेंट से अगर कम है मतलब कि वो फिर फर्टाइल नहीं कर सकता। और इधर थर्टी टू परसेंट से अगर एक्टिव, जो एक्टिव मोटाइल है, एक्टिव एक्टिव मोटाइल स्पर्म जो है वो कितने, थर्टी टू से कम नहीं होना चाहिए, थर्टी टू से ज्यादा ही होनी चाहिए। वो फोर्टी परसेंट ये है टोटल, ये क्या है टोटल जो मोटिलिटी है जिसमें हमारे जो एक्टिव है वो भी आ गए हैं और जो स्लगिश है वो भी आ गए हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मोटिलिटी। अब हम इसका एक बार डायग्राम समझ लेते हैं कि अभी हमने देखा ग्रेड ए में हमने दिया कि स्पर्म जो कि बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से चल रहे हैं, यानी कि एक्टिव प्रोग्रेशन उसका है प्लस स्ट्रेट लाइन से चल रहे हैं। अब यहाँ पर ग्रेड बी में आप देख रहे हो कि ये इनकी स्लगिश प्रोग्रेसिव है, जो कि कभी इधर जा रहे हैं कभी इधर जा रहे हैं, इनकी कोई एक स्ट्रेट लाइन नहीं है। ये मूव तो कर रहे हैं लेकिन कोई स्ट्रेट लाइन से नहीं चल पा रहे हैं।
ग्रेड सी में आते हैं कि बहुत ज्यादा पुअर है, ठीक है, जो मूव ही नहीं कर रहे हैं, इनकी टेल जो है वो कर्व हो जाती है, ठीक है, हेड जो है वो इस तरीके से घूम गया है या पूरी इस तरीके से कर्व हो गई है, तो वो फिर मूव नहीं कर पाते हैं। तो वो क्या करते हैं, लोकल मोटिलिटी शुरू करते हैं, इसी तरीके से घूमते रहते हैं बस आसपास में। अब ग्रेड डी में आता है कि इसमें यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये डबल जो है इसकी टेल आपको दिख रही है, तो उस कंडीशन में वो मूव नहीं कर पाता है, यानी कि ये कंप्लीटली क्या है, इमोटाइल है, यानी कि यहाँ पर जो है वो कंप्लीटली इमोटाइल है, इमोटाइल है, यहाँ पर कोई मोटिलिटी नहीं दिख रही है। तो अगर इस तरीके के आपको स्पर्म दिख रहे हैं, मतलब कि कोई मोटिलिटी नहीं है, इस कंडीशन में जो पर्सन है वो फर्टाइल नहीं हो पाता है। क्लियर है? तो मैंने आपको बता ही दिया है कि एक्टिवली मोटाइल कितने होने चाहिए, प्रोग्रेसिव मोटाइल कितनी होने चाहिए। अब अगले चलते हैं हमारा sparm count के ऊपर। ये तो हो गई हमारी मॉर्फोलॉजी की बात, अब मोटिलिटी की भी बात हो गई है, अब आती है sparm count की बारी। sparm count जो है हमें कैसे करना है, तो after liquefaction gently mix the specimen. Liquefaction हो गया है, उसके बाद जो स्पेसिमेन है उसको जेंटली क्या करेंगे हम, मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में हमें रिक्वायरमेंट क्या होती है, एक तो चाहिएगा हमें न्यूबर चैम्बर और एक चाहिए हमें W B C pipette. W B C pipette जिसे हम थोमा पिपेट भी कहते हैं, क्या कहते हैं, थोमा पिपेट। डब्ल्यूबीसी पिपेट जो है वो कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पर जो है वो एक वाइट बीड होती है, ये इस तरीके का तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी मतलब एक डायग्राम बता रही हूँ मैं आपको कि कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पर वो ज़ीरो पॉइंट फाइव तक मार्क होता है इसका। यहाँ पर एक जो है वो बीड लगी हुई होती है, वाइट बीड होती है, वाइट बीड होती है और ये बल्ब होता है। फिर यहाँ पर जो है वो इस तरीके का होता है, कुछ इस तरीके का ये डब्ल्यूबीसी पिपेट होता है, जिसे हम थोमा पिपेट भी कहते हैं। ओके, इलेवन मार्क तक होता है, एक होता है इलेवन मार्क और एक होता है जीरो पॉइंट फाइव मार्क। तो ये अभी काम आएगा इसलिए मैंने आपको बताया है। अब इसमें क्या होता है कि रिएजेंट की जरूरत हमें पड़ती है sparm count के लिए। रिएजेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसका नाम याद कर लो, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट क्या यूज करते हैं हम, सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसका फॉर्मूला होता है N H N A C O three, N H C O three. कितना लेना है, five gram. Thirty five percent जो है वो फॉर्मे फॉर्मेलिन है, फॉर्मेलिन फॉर्मेलिन जो कि one M L, distilled water ninety nine M L. ये क्या हो गया हमारा रिएजेंट, यानी कि इसको हम कहते हैं सीमेंट डाइल्यूएंट। ये क्या है हमारा डाइल्यूएंट, यानी कि डाइल्यूटिंग फ्लूइड। डाइल्यूटिंग फ्लूइड की अभी हमें जरूरत पड़ेगी। तो ये देख लिया आपने कि रिएजेंट हमें क्या लेना है, इसकी प्रोसीजर देख लेते हैं। अब यहाँ पर हमें जरूरत पड़ेगी डब्ल्यूबीसी पिपेट की। इसको हम स्लाइड से भी देख सकते हैं, लेकिन वो एक स्पेसिफिक मेथड नहीं है, इसलिए इसको काउंट करने के लिए हम न्यूबर चैम्बर का यूज करते हैं। न्यूबर चैम्बर में जितने भी sparm count होते हैं वो बिल्कुल मतलब अच्छे से हो जाते हैं, अच्छे से देखते हैं, प्लस स्पेसिफिक भी होती है मेथड ये।
Draw semen to the zero point five mark of W B C pipette, जो अभी हमने डब्ल्यूबीसी पिपेट बनाया है, ठीक है, इसमें जीरो पॉइंट फाइव मार्क तक हम क्या लेंगे, यहाँ पर सीमेन, क्या लेंगे, सीमेन। ये जीरो पॉइंट फाइव मार्क तक हमने क्या ले लिया, डब्ल्यूबीसी पिपेट में सीमेन ले लिया। Draw the semen diluting fluid to the eleven mark and mix well. फिर जो इलेवन मार्क है, इलेवन मार्क हमने लिया था, तो उस तक हम क्या लेंगे, जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड हमने बनाया है, जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड जो सोडियम बाइकार्बोनेट अभी हमने देखा फॉर्मेलिन डिस्टिल्ड वाटर, तो उसका जो मिक्स है उसको हम कहेंगे डाइल्यूट, सीमेंट डाइल्यूएंट। तो उस डाइल्यूटिंग फ्लूइड को हम लेंगे इलेवन मार्क तक, जीरो पॉइंट फाइव मार्क तक हमने ले लिया सीमेंट, इलेवन मार्क तक हम ले लेंगे डाइल्यूटिंग फ्लूइड एंड उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में डिस्कार्ड the few drops, कुछ ड्रॉप जो होती है स्टार्टिंग की उसको हम डिस्कार्ड करते हैं, हमें हमेशा से पता है। उसके बाद चार्ज the counting chamber, जो काउंटिंग चैम्बर है हमारा, जो न्यूबर चैम्बर है, ये हमारा न्यूबर चैम्बर है, इसको हम क्या करेंगे, चार्ज कर देंगे। ये जो गटर है इसको यहाँ पर फिल कर देंगे दोनों साइड से, ठीक है। And allow to settle for about five minute, उसको हम पांच मिनट तक रख देंगे ताकि अच्छे से वो सेट हो जाए। सेट होने के बाद count sperm under high power in four corner square of W B C count. यहाँ पर जो आपको दिख रहा है, ये जो फोर कॉर्नर दिख रहे हैं, यहाँ पर हम करते हैं डब्ल्यूबीसी काउंट, ठीक है, यहाँ पर हम करते हैं डब्ल्यूबीसी काउंट, और यहाँ पर जो है, यहाँ पर करते हैं हम ये आरबीसी काउंट, ठीक है, यहाँ पर आरबीसी काउंट करते हैं, ये है हमारे डब्ल्यूबीसी काउंट। तो हमें जो डब्ल्यूबीसी के जो फोर कॉर्नर है, यहीं पे हमें क्या काउंट करना है, स्पर्म को काउंट करना है, यहीं पे हमें स्पर्म को भी काउंट करना है। अब देखो एक और इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पर जो डाइल्यूशन हम बना रहे हैं, यहाँ पर जो डाइल्यूटिंग फ्लूइड है, इस डाइल्यूशन का रेशियो क्या है? क्वेश्चन है कि डाइल्यूशन का रेशियो है वन is to twenty, कितना, वन is to twenty. तो यहाँ पर ये पिपेट हमने लिया है तो उसमें ऑटोमेटिकली वन is to twenty का रेशियो बन ही जाता है। अब बात ये आती है कि मैम अगर हमारे पास डब्ल्यूबीसी पिपेट नहीं है, हमें नॉर्मल पिपेट से अगर बनाना है वन is to twenty का रेशियो, तो हम कैसे बनाएंगे? कुछ नहीं करना है, वन is to twenty का रेशियो बना रहे हैं तो हम यहाँ पर लेंगे, मान लो जैसे वन माइक्रोलीटर हमने लिया, क्या क्या हमारा जो स्पेसिमेन है, वन माइक्रोलीटर हमने लिया स्पेसिमेन, और ट्वेंटी माइक्रोलीटर हमने लिया यहाँ पर डाइल्यूटिंग फ्लूइड। क्या लिया? Diluting fluid. समझ में आ रहा है? वन माइक्रोलीटर हमने लिया स्पेसिमेन, ट्वेंटी माइक्रोलीटर हमने लिया डाइल्यूटिंग फ्लूइड। इसी तरीके से आप कोई सा भी रेशियो जो है वो बना सकते हो। वन is to twenty के रेशियो में मान लो हमारे पास हमने हंड्रेड माइक्रोलीटर स्पेसिमेन लिया, कितना लिया? Hundred microlitre, hundred microlitre specimen ले लिया। अब मैम हमारे पास हमने हंड्रेड माइक्रोलीटर स्पेसिमेन लिया है तो हमें डाइल्यूटिंग फ्लूइड कितना लेना होगा?
कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो हम डाइल्यूशन जो बना रहे हैं वो किसका बना रहा है, ट्वेंटी का बना रहे हैं, ट्वेंटी का बना रहे हैं। तो यहाँ पर जो रूल्स में आता है वो है ये वन जो है वो यहाँ पर नीचे आ जाएगा। क्या हो जाएगा, वन जो है वो यहाँ पर नीचे आ जाएगा। इसी तरीके से आप कोई सा भी, चाहे आप हंड्रेड थाउजेंड माइक्रोलीटर ले सकते हो, मतलब कि वन एम एल ले सकते हो, ट्वेंटी माइक्रोलीटर, फिफ्टी माइक्रोलीटर, आपको वन is to twenty के रेशो में जितना सैंपल आप ले रहे हो वहां पर सेम फॉर्मूला यही होगा कि आपने हंड्रेड माइक्रोलीटर लिया हो चाहे टेन माइक्रोलीटर लिया हो। यहाँ पर आप यहाँ पर ट्वेंटी माइक्रोलीटर जो है आपने यहाँ पर डाइल्यूटिंग फ्लूइड लिया है तो वो ट्वेंटी यहाँ पर लिखेंगे, एक को हम बटा में लेके आ जाएंगे। यहाँ पर जो है यहाँ पर आ जाएगा हमारी स्पेसिमेन की वॉल्यूम। स्पेसिमेन की वॉल्यूम आ गई तो हम इसको काउंट करके कैलकुलेट करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पर टू थाउजेंड, क्या आ जाएगा is equal to two thousand. Two thousand microlitre हमें क्या लेना है, यहाँ पर हंड्रेड माइक्रोलीटर हमने स्पेसिमेन लिया है तो टू थाउजेंड माइक्रोलीटर हम क्या लेंगे, डाइल्यूटिंग फ्लूइड लेंगे। इसी प्रकार हम किसी का भी बना सकते हैं। अगर हम हमारे पास डब्ल्यू बी सी पिपेट नहीं है, हम नॉर्मल पिपेट से बना रहे हैं तो, तो मैम क्या ये एग्जैक्ट है टू थाउजेंड? बिल्कुल एग्जैक्ट है। कैसे, अभी हम हमें ये भी पता चल जाएगा कि वन is to twenty का रेशियो कैसे बना। देखो यहाँ पर जो है हमने स्पेसिमेन कितना लिया है, हंड्रेड माइक्रोलीटर, हंड्रेड माइक्रोलीटर लिया है। नीचे हमने लिया है कहाँ कितना, two thousand, two thousand microlitre हमने लिया है डाइल्यूटिंग फ्लूइड। अब देखो कैसे पता चलेगा कि ये वन is to twenty का रेशियो, कुछ नहीं, ये हमने दो जीरो से दो जीरो काट दी तो ये क्या बन गया हमारा वन is to twenty. तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं वन is to twenty बन गया ना वन is to twenty का रेशियो। तो कितना इजी है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। आपके पास अगर थोमा पिपेट नहीं है तो आप नॉर्मल पिपेट से भी डाइल्यूटिंग फ्लूइड बना सकते हैं, ठीक है, यानी कि डाइल्यूशन बना सकते हैं। ये वन is to twenty का रेशो है हमारा, इसमें हम लेते हैं। तो इजी है, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये हमारा न्यूबर चैम्बर। अब हमको ये जो चार कॉर्नर है इन चारों कॉर्नर में हमें इसको काउंट करना है। अब रूल्स क्या है इसके, रूल्स ये है कि अगर हम ये वाला एरिया और ये वाला एरिया काउंट कर रहे हैं तो हमें ये वाला एरिया और ये वाला एरिया अवॉइड करना है। सेम इसी में भी यही है, इसी प्रकार से हमें चार एरियो में काउंट कर लेना है। अब कैलकुलेशन की बात आती है कि कैलकुलेशन हमें कैसे करना है। कैलकुलेशन में number of sperm one M L of sperm, one M L of sperm, number of sperm one M L of sperm, चलो है ना। तो यहाँ पर देखो हम जब डब्ल्यू बी सी काउंट करते हैं तो हम करते हैं माइक्रोलीटर में। कैसे करते हैं, माइक्रोलीटर में। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एम एल में काउंट करना है। हमारे पास तो एम एल में आया ना, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एन is to twenty यानी कि नंबर ऑफ स्पर्म जो हमें काउंट हो रहे हैं वो, और ट्वेंटी हमारा यहाँ क्या है डाइल्यूशन, फोर हमारा यहाँ है एरिया, ठीक है एरिया। जब मैं न्यूबर चैम्बर आपको पढ़ाऊंगी तो उसके बारे में आपको पूरा अच्छे से समझा दूंगी कैसे काउंट करना है, कैलकुलेशन कैसे करना है, आपको समझ में आ जाएगा। जीरो पॉइंट वन जो है वो है depth of fluid. Depth of fluid कितनी है zero point one, area counting कितना है four. One thousand, one M L, one M L में हम देख रहे हैं तो one M L is equal to क्या होता है वन थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर वन थाउजेंड क्या है हमारा, जितना हमें जो हमें काउंट करना है वो।
अब यहाँ पर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा एन इंटू फिफ्टी थाउजेंड। जो काउंट आया है उसको हम इससे मल्टीप्लाई कर लेंगे और हमारा रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर है? तो बहुत इजी कैलकुलेशन है इसकी, बहुत ज्यादा कोई टफ नहीं है। अब ये हो गया हमारा काउंट। अब आती है बात कि जो नॉर्मल sparm count कितना होना चाहिए। नॉर्मल sparm count जो है वो होना चाहिए कितना, अप्रोक्स हंड्रेड मिलियन। ये पहले का जो है वैल्यू वो है। अभी आता है कि कम से कम कम से कम कितना, forty million, forty million per ejaculation, forty million per ejaculation तो होना ही चाहिए, फोर्टी टू सिक्सटी या forty to eighty million per ejaculation होना ही चाहिए। अब आती है बात कि कितने जो स्पेसिफिक वैल्यू कितनी है, कितने से कम हो गया तो वो फर्टाइल नहीं है, तो वो है fifteen to twenty million, fifteen to twenty million, ठीक है। ये है फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिलियन, ये पहले का रेशो है, ये अभी का रेशो है। अगर इससे कम हो गया तो वो फिर फर्टाइल नहीं है। नॉर्मली कितनी होनी चाहिए अभी के हिसाब से, फोर्टी टू एटी मिलियन जो है वो होना चाहिए, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक काउंट है इसका, ये नॉर्मल वैल्यू है इसकी। अब चलते हैं हम केमिकल एग्जामिनेशन के बारे में। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन भी हमने देख लिया कि मोटिलिटी कितनी होनी चाहिए, sparm count कितना होना चाहिए, कैसे करते हैं, ये सारी चीजें हमने देख ली। अब आते हैं हमारे केमिकल एग्जामिनेशन। केमिकल एग्जामिनेशन में हम करते हैं detection of fructose in semen. Fructose जो है वो मेन सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। Fructose is main sugar of semen. Semen के लिए जो मेन सोर्स है एनर्जी का वो क्या है, फ्रक्टोज। तो फ्रक्टोज को हम चेक करते हैं। अगर फ्रक्टोज सब्सेंस हो गया result in completely immotile sperm, अगर उसको एनर्जी ही नहीं मिल पाएगी तो वो क्या जिंदा रह पाएगा, नहीं रह पाएगा ना, तो कंप्लीटली वो इमोटाइल हो जाएगा स्पर्म। फ्रक्टोज जो है वो कहाँ प्रेजेंट होता है, सेमाइनल वेसाइकल के अंदर प्रेजेंट होता है। सेमाइनल वेसाइकल में कोई एबनॉर्मलिटीज हुई तो भी फ्रक्टोज का लेवल कम हो जाएगा। तो इसका डिटर्मिनेशन क्वालिटेटिव भी करते हैं और क्वांटिटेटिव भी करते हैं। तो हम यहाँ पर क्वांटिटेटिव डिटेक्शन कैसे करते हैं वो देखेंगे। अगर क्वालिटेटिव के क्वांटिटेटिव के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर one fifty to three hundred M G per D L normal range जो है फ्रक्टोज की होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं क्वालिटेटिव डिटर्मिनेशन। क्वालिटेटिव डिटर्मिनेशन में जो मेथड होती है, अब मेथड का नाम आप याद कर लीजिए, रिसोर्सिनॉल मेथड। क्या नाम, रिसोर्सिनॉल मेथड। रिसोर्सिनॉल मेथड का प्रिंसिपल क्या होता है, तो when fructose is heated with resorcinol in an acid medium to give red colour complex. यानी कि जब फ्रक्टोज उसके अंदर प्रेजेंट है, फ्रक्टोज अगर उसके अंदर प्रेजेंट है तो जब हम उसको रिसोर्सिनॉल फ्लूइड के साथ में हीट करते हैं तो वो उसका कलर चेंज कर लेता है, गिव रेड कलर कॉम्प्लेक्स। तो ये इसका अगर कलर चेंज नहीं होता है मतलब उसके अंदर फ्रक्टोज जो है वो अब्सेंट है।
तो ये क्वालिटेटिव मेथड है। एक रिएजेंट इसमें क्या होता है, resorcinol fifty gram milligram, H C L हम लेते हैं थर्टी थ्री एम एल और डिस्टिल्ड वाटर जो होता है वो सिक्सटी सेवन एम एल होता है। प्रोसीजर क्या होती है, प्रोसीजर बहुत ज़्यादा इजी है इसकी, कुछ नहीं करना है। एक टेस्ट ट्यूब लेनी है, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर हम लेंगे यहाँ पर कितना, हंड्रेड, पहले वन एम एल लेते हैं, वन एम एल जो हमारा रिएजेंट है यानी कि रिसोर्सिनॉल है वो हम लेंगे वन एम एल रिएजेंट ले लिए। उसके अंदर हम ऐड करेंगे हंड्रेड माइक्रोलीटर जो सीमेन है, हंड्रेड माइक्रोलीटर सीमेन हमने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको बॉईल करेंगे। बॉईल करेंगे इसको, जब हम हीट करते हैं, हीट करेंगे कितने टाइम के लिए, वन टू टू मिनट के लिए। हीट करने के बाद हम उसको कूल ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। एक से दो मिनट के लिए हम उसको हीट करेंगे, बॉईल होने देंगे, फिर उसको कूल होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद में यहाँ पर इसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। देखो यहाँ पे सेम वही प्रोसीजर है जो मैंने आपको बताई है। वन एम एल ये लेना है, हंड्रेड माइक्रोलीटर जो है वो सीमेन सेमाइनल फ्लूइड लेना है, इसको हीट करना है वन टू टू मिनट के लिए, कूलिंग होने देना है। Examine the solution and report as follows, examine कर लेंगे उसको। नेगेटिव, अगर उसमें नो चेंज इन कलर, अगर कोई कलर चेंज नहीं होता है मतलब कि वो नेगेटिव है, और positive means red colour precipitate form within thirty second. Thirty second के अंदर अंदर वो क्या हो जाता है, एक रेड कलर का प्रेसिपिटेट शो हो जाता है, तो उसे हम कहेंगे पॉजिटिव। फ्रक्टोज जो है वो पॉजिटिव है। क्लियर है? तो ये बहुत ज़्यादा इजी प्रोसीजर है, इसकी कोई प्रोसीजर में इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। अब आता है सबसे ज़्यादा सबसे इम्पोर्टेंट बात कि एग्जाम में से इसमें क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो मैंने सारा सब कुछ जो है एक चार्ट में लिखा है, कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो इसमें मैंने ऐड किए हैं, तो आप इनको नोट कर लीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ कंडीशन आती है, उस कंडीशन में जैसे एक कंडीशन है aspermia. Aspermia means absence of semen. Semen अगर अब्सेंस है, अभी हमने देखा कि कितनी जो वॉल्यूम प्रेजेंट होती है वो है two to five M L. Two to five M L जो है सीमेन की वॉल्यूम होनी चाहिए पर इजुकुलेशन, ठीक है। तो अगर वॉल्यूम जो है अब्सेंस है सीमेन की, बिल्कुल अब्सेंस ही है, तो उस कंडीशन को कहेंगे हम एस्पर्मिया। ये किस कंडीशन में हो सकती है, या तो प्रोस्टेटिक ग्लैंड में या फिर सेमाइनल वेसाइकल में कोई एबनॉर्मलिटीज है। अगली कंडीशन आती है azoospermia. Azoospermia means absence of sperm in the semen. इनमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आपको ध्यान में रखना है कि अगर सीमेन अब्सेंस है तो उसको हम कहेंगे एस्पर्मिया। एजोस्पर्मिया मतलब होता है स्पर्म के सीमेन के अंदर जो है वो स्पर्म अब्सेंस है, स्पर्म प्रेजेंट ही नहीं है, उस कंडीशन को हम कहेंगे एजोस्पर्मिया।
क्लियर है? स्पर्म एब्सेंट है मतलब कि या तो टेस्टिस में कोई एबनॉर्मलिटीज हो गई है उसके कारण, या फिर टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो पा रहा है, न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है, स्पर्म का नहीं प्रेजेंट होना, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। टेरेटोजोस्पर्मिया, टेरेटोजोस्पर्मिया मीन्स मैंने आपको बताया ही था कि मार्फोलॉजी में अगर कोई डिफेक्ट है, उसके हेड में डिफेक्ट है, उसके टेल में डिफेक्ट है, उसके मिड पीस में डिफेक्ट है, तो उस कंडीशन को हम कहेंगे टेरेटोजोस्पर्मिया। अगला आता है oligozoospermia. Oligozoospermia means very low sperm count, sperm count low हो जाते हैं। अगर जैसे चालीस मिलियन, चालीस मिलियन से अगर sparm count कितने हो गए हैं, लो हो गए हैं, चालीस मिलियन से अगर कम हो गए हैं तो उस कंडीशन को हम कहेंगे ओलिगोस्पर्मिया। नेक्रोजोस्पर्मिया, नेक्रोजोस्पर्मिया को all the sperm in ejaculation are dead. अब कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि सीमेन के अंदर जो स्पर्म प्रेजेंट है, स्पर्म तो प्रेजेंट है लेकिन सारे स्पर्म क्या है, डेड है, मर गए हैं, तो उसको हम कहेंगे नेक्रोजोस्पर्मिया। ठीक है, ये पेन नेक्रोजोस्पर्मिया। अब आती है एस्थेनोजोस्पर्मिया, सॉरी एस्थेनोजोस्पर्मिया मैंने आपको बताया ही था कि पुअर स्पर्म की मोटिलिटी जो है वो पुअर है, जो मोटाइल नहीं है, तो उस कंडीशन को हम कहेंगे एस्थेनोजोस्पर्मिया। ल्यूकोस्पर्मिया, एक और इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताना भूल गई थी कि a high level of white blood cells present in the semen. Semen के अंदर लगभग one to two one to two H P F, यहीं पर लिख देते हैं ना, one to two H P F, one to two पर हाई हाई पावर फील्ड जो है वो क्या प्रेजेंट होते हैं, पस सेल हमें देखने को मिल सकती है। आर बी सी नहीं प्रेजेंट होती है, केवल पस सेल देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर इनका लेवल बहुत ज्यादा हाई हो गया है, मतलब कि कोई ना कोई इन्फेक्शन है, तो उस कंडीशन को हम कहेंगे ल्यूकोस्पर्मिया। अब एक और कंडीशन आती है haematospermia. Haematospermia means presence of blood in sperm. Normally sperm के अंदर ब्लड नहीं प्रेजेंट होता है और अगर दिखाई दे रहा है तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, हिमेटोस्पर्मिया। क्लियर है? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो है, जो एबनॉर्मलिटीज है वो मैंने आपको बताई है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कुछ पैरामीटर्स है जो मैं आपको एक बार और बता देती हूँ, जो अभी हमने पढ़ा है सेम वही है कि अपीयरेंस कैसी होनी चाहिए, ग्रेइश होनी चाहिए, व्हाइट होनी चाहिए, विस्किड होनी चाहिए, ओपेक होनी चाहिए। एक और जो है मैं उसमें शायद रह गया था कि स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है, तो one point zero two eight कितनी होती है specific gravity, one point zero two eight. इसलिए कहते हूँ कि वीडियो को एंड तक देखा करो हमेशा, ताकि कुछ चीजें जो आगे रह भी गई हो तो वो एंड तक याद आ जाती है। Viscosity, viscosity normal viscosity can be pour drop by drop. हमने देखा कि ड्रॉप बाय ड्रॉप हम पिपेट से जब उसको करते हैं तो वो ड्रॉप बाय ड्रॉप फॉल होती है, यानी कि नॉर्मल विस्कोसिटी है। वॉल्यूम, वॉल्यूम कितनी होनी चाहिए, one point five to five M L, two to five M L, one point five to five M L volume इसकी होनी चाहिए। लिक्विफैक्शन टाइम होना चाहिए twenty to thirty minute, thirty minute या फिर फिफ्टीन टू थर्टी मिनट।
पी एच, पी एच होना चाहिए seven point two to seven point eight, okay, alkaline medium होना चाहिए तभी जो स्पर्म है वो लाइव रह सकते हैं। फ्रक्टोज का लेवल होना चाहिए one fifty to three hundred milligram per day. और स्पर्म की कंसंट्रेशन पर एम एल में, यहाँ पर देखो डिफरेंट है थोड़ा, पर एम एल में होनी चाहिए fifteen to three hundred million per M L। और sparm count पर इजेकुलेशन होना चाहिए forty million. Okay, total motility कितनी होनी चाहिए, फोर्टी परसेंट होनी चाहिए। और वायबिलिटी, वायबिलिटी भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमने देखा कि अगर सारे स्पर्म डेड दिखेंगे तो उस कंडीशन को हम कहेंगे नेक्रोस्पर्मिया। अब स्पर्म आपको ऑब्जर्व होने हैं, उसमें वायबिलिटी कितनी है, कितने स्पर्म लाइव है, तो वो होने चाहिए फिफ्टी एट परसेंट। मार्फोलॉजी जो है वो होनी चाहिए कितनी, फोर परसेंट। ओके, तो टोटल मोटिलिटी यहाँ पर होती है फोर्टी परसेंट, लेकिन हमने देखा कि जो एक्टिव मोटाइल है वो कितने होने चाहिए, थर्टी टू परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, थर्टी टू परसेंट से ज्यादा ही होनी चाहिए। ये तो हो गई total motility. Viability fifty eight percent, morphology होनी चाहिए फोर परसेंट। तो इससे अगर कम है, ये सारे क्या है, ये सारे वो पैरामीटर है जिससे कम अगर हुई, इनसे कम हुई मतलब कि वो फर्टाइल नहीं है, वो फर्टाइल नहीं कर सकता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी जिनके बारे में हमने देख लिया। तो I hope आपको आज की क्लास अच्छे से समझ में आई होगी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, बिल्कुल भी मिस ना करें। मिलते हैं अगली क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ, बने रहिए हमारे साथ। Thank you.